जनियत पर जो ये हमला हुआ है उसकी सूरत आज नहीं तो कल बदलेगी बदलनी चाहिए मिन्हें आज से पहले इस देश को इस तरीके से लाशों के ठीर में बदलते देखा हम इतने असाहाय कभी नहीं थे एक देश के तौर पर इंसान के तौर पर जमक्रसी के तौर पर हम पूरी तरीके से निकम में ध्रस्ट और बरबर सावित हो चुए हमें से हरेक आदमी अपनी नसरों में किरा हुआ है हम सब किसी अद्रिश्य शक्ति की मदद के उम्मीद में हैं ऐसा लगता है जैसे यहां कोई सरकार नहीं है यहां कोई प्रधान मंत्रे नहीं है यहां कोई विवस्था नहीं है यहां कोई बिलख बिलख कर रोते हुए नहीं दिखा है अब किसी भी डॉक्टर से बात कीजिए वो कहते हमको मेडिकल प्रोफेशन से चिड़ हो गई है हम इस दिन के लिए तो इस पेशे में नहीं है थे आक्सिजन के बिना अपने पेशेंट को तड़क तड़क कर मरना डॉक्टरों की नीन दुड़ा दे रहा है और आप यकीन मानिये मुझे ऐसा लगता है कि आज से साल भर बाद हमारे डॉक्टर बहुत सारी मानसिक पीमारीयों से लड़ रहे होंगे जो मौतें वो देख रहे हैं और जितने असहाय वो महसूस कर रहे हैं इसके बाद जिस ट्रॉमा में वो जाएंगे उसका अंदाजा हमको और आपको नहीं है इस देश को नर्क बना दिया गया इस देश को दोज़क बना दिया गया है और हम सब को इतना बेचारा बना कर छोड़ दिया गया है जैसे हमारी कोई अहमियत में खेर, वो वक्त शायद गुजर जाएगा और जब ये गुजरा हुबा वक्त हमारे सामने आएगा तो मुझे नहीं मालूम मैं रहूँगा नहीं रहूँगा मुझे नहीं मालूम डॉक्टर मनीश रहेंगे नहीं रहेंगे डॉक्टर सोनू रहेंगे नहीं रहेंगे लेकिन जो लोग भी रहेंगे वो सोचेंगे कि इस दुनिया को और बहतर होना चाहिए वो सोचेंगे कि हमको हमारी आने वाली नसलों के लिए मंदिर और मस्चिद के जगड़ों से उपर उठना चाहिए हमको सोचना चाहिए और सोचना चाहिए किस देश को मंदिरों, मजारों, मिनारों की जरूरत नहीं है हमको सोचना चाहिए कि स्टेश को अच्छे हस्पतालों की जरूरत है स्टेश को अच्छे स्कूलों की जरूरत स्टेश को अच्छे medical colleges की सरूरत है अच्छे doctor, paramedic staff की जरूरत है दवाईयों की जरूरत है बिस्थरो और ventilator की जरूरत है ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि इस देश के हर मंदिर के दौलत को अस्पतालों के हवाले कर दिया जाए ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि इस देश की हर मस्जिद को अस्पताल में तब्दील खर दिया जाए ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि इस देश में कोई मंदिल तब तक नहीं उठेगा जब तक कि उसके साथ सौ बिस्तर का स्पताल नहीं बनाया जाएगा उसके साथ कोई स्कूल अटेच नहीं होगा हमको सोचना पड़ेगा